हेलो एवरीवन, आज सुबह से पूरा इंडिया एक ही न्यूज़ देख रहा था कि Twin टावर कैसे टूटेंगे, कैसे पंद्रह सेकंड में इतनी बड़ी बिल्डिंग धराशायी हो जाएगी और आसपास की बिल्डिंगों को कुछ नहीं होगा। तो जानते हैं कौन सा मेथड इन्होंने यूज़ किया जिससे इतनी बड़ी बिल्डिंग एक झटके में टूट गई और कौन कौन से मेथड यूज कर सकते थे और अगर वो मेथड बाकी के यूज़ नहीं किए तो क्यों नहीं किए। जुड़े रहिए मुझसे। पहले हम जानते हैं ट्विन टावर दो टावर थे, एक बत्तीस मंजिल का था, एक ट्वेंटी नाइन मंजिल का था। ठीक है, दोनों हंड्रेड मीटर से ज़्यादा टॉल थे, मतलब आपके दिल्ली के कुतुब मीनार से भी बड़े। इसके साथ साथ दोनों को पंद्रह सेकंड के अंदर तोड़ दिया गया। अब हम जानते हैं कि कौन कौन से मेथड होते हैं। तीन बेसिकली मेथड होते हैं इतनी बड़ी मंजिल की मंजिल की बिल्डिंगों को तोड़ने के लिए। पहला होता है डायमंड कटर मेथड। अगर ये मेथड यूज़ करते तो दो साल लग जाते और जो खर्चा आया है उससे पाँच गुना खर्चा आता। और इसमें क्या होता है, हर माले को एक एक करके तोड़ा जाता है, उसका कचरा हटाया जाता है जेसीबी या बड़ी बड़ी मशीनों से, इस तरीके से तोड़ते हैं। पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा था कि आसपास की बिल्डिंगों को नुकसान ना पहुंचे या आवाज़ ना आए, शांति में जल्दी जल्दी से जल्दी हो जाए, इसलिए ये मेथड यूज नहीं किया गया। सेकंड, रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी, वहाँ पर भी डेढ़ साल लग जाता और बहुत ज़्यादा आवाज़ होती, वहाँ पर भी माला करके एक एक करके हटाते, तो वो भी यूज नहीं किया। थर्ड आपका वाटरफॉल इम्प्लोजन टेक्निक जो यूज की गई है, इसमें सैंतीस सौ किलो तक आपका एक्सप्लोसिव्स और डेटोनेटर्स यूज किए। ये कहाँ लगाए गए? ये उन पर्टिकुलर सेक्टर में लगाए जाए जिससे बिल्डिंग खड़ी थी। जैसे कोई पिलर है, मेन फ्लोर उस पिलर पर टिकाएगा, वो पिलर हट जाएगा तो पूरा फ्लोर नीचे आ जाएगा, होता है ना बेस एक। तो ऐसे ऐसे हर टावर पर, हर मंजिल पर ऐसे ऐसे एक पर्टिकुलर पिलर था, जो पिलर मेन होता है, उस पिलर पर डेटोनेटर लगाए गए। तो एक एक करके जब टूटते गए तो पूरी बिल्डिंग एक साथ एक ही जगह पर नीचे आ गई। तो ये टेक्निक यूज की गई। इसमें आपका कॉस्ट भी बहुत कम लगी, टाइम भी बहुत कम लगा, आपने देखा पंद्रह सेकंड में हो गया, और सेफ्टी भी थी। थर्ड, इसमें आप एक चीज़ देखो कि इसमें डेब्रिस कितना निकला, पचास हज़ार से अस्सी हज़ार टन तक डेब्रिस निकला है, जिसको साफ करने में नोएडा अथॉरिटी को तीन महीने तक लग जाएंगे। इसके साथ पंद्रह सेकंड में पूरी बिल्डिंग धराशायी हो गई, पर इसमें टाइम बहुत लगा क्योंकि आप देखो उन लोग पहले से वर्क कर रहे हैं, बहुत सारे टैंकर्स पानी के, सभी हॉस्पिटल को हाई अलर्ट पर रखना, विंड को मॉनिटर करना, आसपास की गैस पाइपलाइन बंद करवाना, आसपास के सारे व्हीकल्स हटवाना जिससे कोई एक्सप्लोजन ना हो, बहुत तैयारी के साथ किया गया, तभी इतना बड़ा प्रोजेक्ट जो इंडिया में इतने बड़े डिमोलिशन कभी नहीं हुआ जो आज किया गया है। हैट्स ऑफ। और न्यूज़ अच्छी लगी, जुड़े रहिए मुझसे, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।